नमस्कार, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करते हैं बहुत अच्छे होंगे। तो आज का जो वीडियो है, आज वीडियो में हम बात करने वाले हैं battle of talikota के बारे में। तो हम आपको बता दें कि ये battle साउथ इंडिया का पहला ऐसा battle है जो कि बहुत खास है। क्यों खास है इसके बारे में चाहे आपके कोर्स में ये है या नहीं है, आपको इसके बारे में जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जैसे कि आज के 30-32 साल पहले जो घटना हुई थी उसके बारे में जानने में आप जितना इंटरेस्ट ले रहे हैं, मेरा विश्वास मानिए ये उससे भी मज़ेदार मुद्दा है, वो ये उससे भी ज़रूरी मुद्दा है जिसके बारे में आपको जानना बहुत ज़रूरी है। एक ऐसा battle है ना जिसके बारे में कभी किसी ने कोई अंदाज़ा नहीं लगाया था कि ये battle हो भी सकता है। ठीक है, अभी देखिए क्यों ऐसा, क्योंकि ये battle हुआ था साउथ इंडिया में, एक्सट्रीम साउथ इंडिया में। साउथ इंडिया में ये battle किसके किसके बीच में हुआ था? डेक्कन सुल्तान्स के बीच में हुआ था और विजयनगर साम्राज्य के बीच में हुआ था। तो ये battle इसलिए इतना खास है ना, क्योंकि देखिए साउथ इंडिया में हमेशा राजनीतिक स्थिरता रहती थी, पॉलिटिकल स्टेबिलिटी रहा करती थी। वहीं दूसरी तरफ नॉर्थ इंडिया में हमेशा से जंग होते रहे हैं, हमेशा से राजा महाराजा बदलते रहे हैं, हमेशा से सुल्तान बदलते रहे हैं, हमेशा से डायनास्टीज बदलते रहे। कहने का मतलब कि राजनीतिक अस्थिरता हुआ करती थी नॉर्थ में, हमेशा जंगें होती रहती थी। लेकिन यहाँ पे क्या है साउथ इंडिया में, यहाँ पे ऐसा कभी कुछ नहीं हुआ। यहाँ पे ये देखो विजयनगर साम्राज्य ऐसा साम्राज्य था जो कि लगभग 200 सालों तक तो हारा ही नहीं था। इसकी कई सारी पीढ़ियां, 4-5 पीढ़ियां जो हैं सो जंग को इन्होंने देखा था और हमेशा जीत को ही महसूस किया था। ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट battle. दूसरा कारण है इस battle के, ये तालिकोटा के युद्ध के खास होने का, क्योंकि पूरे भारत में जब मुस्लिमों का कब्जा होते जा रहा था तो यही विजयनगर साम्राज्य था, यही विजयनगर साम्राज्य था जो कि हिंदुत्व को बचा करके रखा हुआ था, हिंदुत्व के लिए लड़ रहा था। और इसी विजयनगर साम्राज्य में हिंदुत्व अपने चरम तक पहुंचा। ठीक है, तो अब हम आइए बात कर लेते हैं, थोड़ा-थोड़ा हम आपको जानकारी देते हैं विजयनगर साम्राज्य और deccansultanate के बारे में। देखिए इन दोनों के बारे में हम बहुत डिटेल से इस वीडियो में बात नहीं करने वाले हैं, हम इसके बारे में बात करेंगे एक सेपरेट वीडियो में। अगर आप बोलिएगा तो मैं उस पर वीडियोस प्रिपेयर करूंगा, जब हम डायनास्टीज को कवर करेंगे तब हम उसमें बहुत डिटेल से बात करेंगे। अभी हम बस उतना ही जानेंगे जितना का लेना देना हमारे युद्ध से है या फिर जितने में हमें ये battle बहुत अच्छे तरीके से समझ में आ जाए। तो देखिए सबसे पहले हम बात करते हैं विजयनगर साम्राज्य के बारे में। देखिए ये जो विजयनगर साम्राज्य है ये इसको एस्टैब्लिश किया गया था 1336 में और ये लगभग 1646 तक, लगभग 300 सालों तक ये शासन रहा विजयनगर साम्राज्य का। ये 300 सालों में बहुत ही जबरदस्त तरीके से विकास किया गया।
अभी देखिए, अभी जैसे मैंने बताया ना कि राजनीतिक स्थिरता हुआ करती थी साउथ इंडिया में, ये विजयनगर साम्राज्य में, इस पे कभी किसी ने कभी अटैक नहीं किया। तो इसकी वजह से वहाँ की, वहाँ का जो साम्राज्य था ना, विजयनगर साम्राज्य, ये बड़ा ही संपन्न था। लोग बहुत ही धनी थे, पैसे की कोई दिक्कत नहीं थी। विजयनगर साम्राज्य का इतना बड़ा फौज था कि उस समय उतना बड़ा फौज को मेंटेन करना बहुत ही ज्यादा मुश्किल काम था। विदेश से संपर्क थे विजयनगर साम्राज्य के, विदेश से direct foreign relation, foreign trade ये किया करते थे। तो विजयनगर साम्राज्य एक बहुत ही बड़ा, बहुत ही बेहतरीन, बहुत ही संपन्न हिंदू साम्राज्य हुआ करता था। ठीक है, इसके सबसे सेलिब्रेट, सबसे महान राजा थे राजा krishnadevaraya। इन्हीं के कोर्ट में नवरत्न हुआ करते थे और उनमें से एक थे जिनके बारे में हम बचपन से किस्से कहानियां पढ़ते और सुनते आए हैं, वो थे तेनाली रामन। तो ये जो विजयनगर साम्राज्य के लोग थे ना, बहुत ही ब्रिलियंट, बहुत ही बुद्धिमान थे। अब चूंकि राजनीतिक स्थिरता थी यहाँ पे, तो आपको पता होगा कि बहुत सारे ऐसे मंदिर हैं साउथ इंडिया में, या फिर वैसे मंदिर के जो नमूने हैं, वैसा आर्किटेक्चर, वैसा आर्ट हमें अभी इधर नॉर्थ इंडिया में शायद ही कहीं देखने को मिलता है, रेयर मिलता है। ठीक है, लेकिन ये सारी चीजें कैसे तबाह हुई, सब हम बात करते हैं अभी एक एक करके। तो इसके जो फाउंडर थे विजयनगर साम्राज्य के, वो दो भाई थे, हरिहर वन और बुक्का। कब फाउंड किया गया था? 1336 में। ठीक है, तो क्या है ना कि ये धीरे-धीरे कोई भी जो बड़ा साम्राज्य होता है वो छोटे-छोटे साम्राज्यों को मिला करके एक बड़े नाम का रूप लेता है ना। तो ये जो विजयनगर साम्राज्य था, ये भी चार छोटे-छोटे साम्राज्यों को लेकर के बना हुआ था। ठीक है, तो krishnadevaraya जो राजा थे, इनका शासनकाल बहुत लंबा नहीं था, लगभग 1528 तक इनका शासनकाल रहा, 1509 से लेकर के, और 1529 में इनकी डेथ हो जाती है। इसके बाद राजा बनते हैं अच्युत राय। ठीक है, अच्युत राय इनको सक्सीड करते हैं। उसके बाद राजा, राजा बनते हैं वेंकट राय, और वेंकट राय के बाद राजा बनते हैं sadashivraya। और यही sadashivraya के शासन काल में ये battle of talikota होता है। अब आइए थोड़ा सा हम, अ, वेंकट sadashivraya के बारे में भी जान लें। तो sadashivraya एक पोपट राजा थे। पोपट राजा कहने का मतलब इनके हाथ में सत्ता, सत्ता के मालिक तो थे, लेकिन इनके हाथ में सत्ता थी नहीं असल मायने में। इनके जो मंत्री थे उनका नाम था औलिया ramaraya। ये इनके ऐसे प्रधानमंत्री थे, उनके हाथ में सारा पावर था। जैसे आप ऐसे समझिए, अभी देश में जो हमारे हेड हैं, कहने के लिए तो प्रेसिडेंट होते हैं, लेकिन ओरिजिनल पावर उनके हाथ में नहीं होता है, वो होता है प्रधानमंत्री के हाथ में। तो वैसे ही वो थे sadashivraya राजा थे, सारा पावर औलिया ramaraya के सा-, हाथ में हुआ करता था। औलिया ramaraya ही फैसला लिया करते थे।
ठीक है। तो अब आइए थोड़ा हम बात करते हैं डेक्कन सुल्तान के बारे में, deccansultanate के बारे में। तो देखिए deccansultanate कैसे बना और क्या था deccansultanate, ये ओरिजिनली ऐसा कोई डायनास्टी था नहीं, ठीक है। सबसे पहले इसको नाम दिया गया था संगम डायनास्टी। जो फाउंड किया गया था 1518 में, वो था संगम डायनास्टी, ठीक है, वो संगम डायनास्टी था। ये संगम डायनास्टी आया कहां से? तो देखिए नॉर्थ में शासन था, शासन था दिल्ली सल्तनत का, उस समय शासन चल रहा था तुगलक डायनास्टी का, ठीक है। तो तुगलक डायनास्टी में ही हुआ करते थे ये संगम डायनास्टी के लोग। तो क्या किए इन्होंने, बगावत कर दिया तुगलकों से। ये बोला कि कुछ पॉलिसी को लेकर के उनको बोला गया कि हमको आपकी ये बात पसंद नहीं, हम आपको इतने पैसे इस इलाके से नहीं देंगे, हमारा नुकसान हो रहा है। तो तुगलक वाले जो थे वो बात माने नहीं, तो इन्होंने बगावत करके अलग अपना साम्राज्य, अपना एक अलग डायनास्टी संगम डायनास्टी को बना लिया। कब? 1518 में, ठीक है। तो ये बना बड़ा, काफी बड़ा इलाका इन्होंने ले लिया था अपने अंडर में। तो अब krishnadevaraya फिर से सोचते हैं कि भैया देखो, हमको कोई अटैक तो कर रहा है नहीं, लेकिन हम ऐसे खाली तो बैठ नहीं सकते, हमको अपने दिमाग में ये रखना पड़ेगा कि बगल से आस पड़ोस से कोई हम पे कहीं हमला ना कर दे। अच्छा, कोई हम पे हमला करे उससे पहले हम ही क्या करते हैं कि हमला कर देते हैं, ठीक। वो बड़ा दिमाग वाले थे। तो ये हमला वैसे नहीं करते हैं krishnadevaraya, ये क्या करते हैं, ये जो किंगडम इन्होंने बनाया था, ठीक है ना, इस किंगडम को जा करके, बहमनी किंगडम को जा करके ये तोड़ देते हैं, ठीक है, ये बहमनी किंगडम को ब्रेक करा देते हैं। और जब ये बहमनी किंगडम टूटा ना, तो पांच छोटे छोटे किंगडम्स में ये टूट गया। अहमदनगर, बीजापुर, बेरार, बिदार और गोलकोंडा, ये पांच छोटे छोटे किंगडम्स में टूट गया। इतने ही नहीं, ये हमेशा से लड़ाते रहते थे। तो जब ये शासन काल आया, krishnadevaraya तो रहे जितने देर रहे, उसके बाद ये जो sadashivraya लास्ट के रूलर आए और औलिया ramaraya, इसने क्या देखा कि ये जो पांच किंगडम्स है ना, ये आपस में लड़ रहे हैं। तो ये स-, sadashivraya या फिर औलिया ramaraya क्या करते, ये किसी एक किंगडम के पास हो जाते, इसको अपने टीम में रख लेते और बाकी दूसरे के साथ लड़ते या लड़वाते। ये फिर, फिर दूसरे को अपने टीम में रखते, तीसरे के साथ लड़वाते, चौथे को अपने पास रखते, बाकी सबसे लड़वाते। ये ऐसा फूट डालो कर रहे थे। देखो ये क्या है ना कि डेक्कन, ये जो सुन-, अ, पांचों अलग-अलग छोटे-छोटे किंगडम थे, ये आपस में लड़ते रहते थे, लेकिन ये, ये चीज जानते थे कि हमारा सबसे बड़ा दुश्मन है विजयनगर साम्राज्य, हमको इसके सामने, इससे लड़ने के लिए हमको इसके पास जाना पड़ेगा, ठीक है। तो एक टाइम आया कि ये पांचों किंगडम सोचे कि यार हम आपस में बेकार लड़ रहे हैं, हमें आपस में लड़ने के बजाय हमको एकजुट हो करके विजयनगर साम्राज्य पर धावा बोलना चाहिए, विजयनगर साम्राज्य पे हमला करना चाहिए।
तब ये पांचों किंगडम अहमदनगर, बीजापुर, बेरार, बिदार, गोलकोंडा ये आपस में मिलते हैं, ठीक है, और मिल करके तब जो ये एक साथ बनते हैं उन्हें कहा जाता है deccansultanate, ठीक है। समझ गए आप बात को कि ये पांचों जब एक साथ आते हैं तब इनको कहा जाता है deccansultanate. तब ये deccansultanate एक होकर के अब जो है सो औलिया ramaraya जो कि मंत्री था, राजा कौन थे, sadashivraya थे, उनके साथ इन्होंने लड़ने का फैसला लिया, ठीक है। तो अब जो है सो लड़ाई आमने सामने का था। अभी देखिए अगर हम बात करते हैं फौज का, सेना का, तो लगभग अस्सी हजार के आसपास फौज थी डेक्कन सुल्तानों की, और इनका ना बहुत बड़ा आर्मी था विजयनगर साम्राज्य का, बहुत बड़ा आर्मी था। विजयनगर साम्राज्य एक बहुत ही समृद्ध राज्य था, इसके बारे में हमने आपको बताया। ये बहुत बड़ी आर्मी थी। एक दिन जोश में हम देखिए इंटरनेट, आप देखिए इंटरनेट पर जानते होंगे इस डेट को, 23 जनवरी 1565 को लड़ा गया था battle of talikota. एक्चुअली में थोड़ा सा कुछ दिन पहले की बात है, 29 दिसंबर 1564 को डेक्कन सुल्तान अपना फौज लेते हैं और जा करके विजयनगर साम्राज्य पे जा करके हमला कर देते हैं। अब विजयनगर साम्राज्य तो पावरफुल था ही, एक बार में लताड़ मारा और खदेड़ते हुए हरा दिया। तो औलिया ramaraya पूरा ताव से बोले कि चलो यहाँ से भाग जाओ जल्दी, ठीक है ना, और लड़ना हो तो बोल दो हमको, अभी लड़ लेते हैं। तो बोला डेक्कन सुल्तान बोले नहीं नहीं औलिया जी, हम अभी लड़ाई नहीं करना चाहते, हमारी तरफ से अभी कोई हमले नहीं होंगे, हम बिल्कुल नहीं लड़ेंगे। तो औलिया ramaraya जो है सो वापस फिर चले गए अपना, यही गलती यहाँ पे चूक गए। औलिया ramaraya को उनके बात में आना नहीं चाहिए था और हमला कर देना चाहिए था तुरंत से डेक्कन सुल्तान पे, ताकि वो पूरा खत्म हो जाता, फिर दोबारा फन नहीं उठा पाता। ऐसा उन्होंने किया नहीं। फिर 23 जनवरी को, 23 जनवरी 1565 को दोनों फौज, vijaynagarempire की और डेक्कन सुल्तान की फौज, राक्षसी, tangadi, तालिकोटा जो भी कहो, उस जगह पे दोनों फौज आमने सामने होती है। एक भयानक युद्ध होता है। देखिए इस युद्ध को करने से पहले जब 29 दिसंबर को ये जो डेक्कन सुल्तान ने विजयनगर पे हमला किया था और हार गए थे, उस समय ये पांचों सुल्तान आपस में मीटिंग करते हैं कि हम एक काम करते हैं, देखो हम जो है सो जंग में डायरेक्ट तो जीत नहीं पाएंगे, क्योंकि उसका फौज बहुत बड़ा है, बहुत ताकतवर है, बहुत जमाने से अपने आप को मेंटेन किए हुए है, और हम नए हैं, हमारे पास फौज भी कम है, ताकत भी कम है, तो हम जो है सो हार जाएंगे, ठीक है। ये जानते थे वो बात। तो वो एक कहावत है ना अंग्रेजी में, everything is fair in love and war, इसका और जंग में सब जायज है, जायज है। तो जीतने के लिए चाहे कोई भी तरीका अपना लो आप, सब बेहतर हैं, सारे के सारे अच्छे तरीके हैं। तो ये जीतने के लिए कुछ तरीके अपनाते हैं, ठीक है, एक षड्यंत्र करते हैं ये।
अभी देखना, हिंदू का शासन था, हिंदू का राज्य था, कौन सा? vijaynagarempire। वहां पे हिंदू साम्राज्य था, लेकिन उसके साम्राज्य में दो मंत्री थे मुस्लिम, ठीक है, वो थे, उनको कहा जाता था गिलानी ब्रदर्स। वो गिलानी ब्रदर्स मुस्लिम थे। और ये जो देखो यहाँ पे दिमाग समझना, यही चीज को आपको समझना है कि कैसे उस समय से लेकर के अभी तक ये सारे मसले बने हुए हैं, हमेशा से मुद्दा रहा है ये, ठीक है। ये जो डेक्कन सुल्तान थे उसमें भी तीन चार जो सुल्तान थे वो थे मुसलमान। अब ये सोचे कि देखो वो हिंदू से तो, राजा से तो हम जीतने से रहे, हमारी औकात से बाहर है वो हिंदू राजा, लेकिन हम कुछ तो जुगाड़ ऐसा कर सकते हैं जिसकी वजह से हम जीत पाएंगे। तो वो जो गिलानी भाई थे वो मुसलमान थे। अब ये क्या किया डेक्कन सुल्तान, मुस्लिम सुल्तानों ने उनको बुलाया, बोला कि देखो देखो गिलानी भाइयों, वो जो राजा है ना वो हिंदू राजा है, तुम उसके शासनकाल में बहुत बड़े ओहदे तक तो नहीं पहुंच सकते, बहुत बड़े मंत्री तो नहीं बन सकते, लेकिन जब हम जीत जाएंगे विजयनगर साम्राज्य पे तो तुमको हमारे यहाँ बहुत बड़ा ओहदा देंगे, अपने साथ मिला करके बहुत बड़ा साम्राज्य का मालिक बना देंगे। तो गिलानी भाई लालच में आ गए। और फिर होना क्या था भैया, घर का भेद ही लंका ढाए। उन्होंने सारे भेद बता दिए। इतने ही नहीं, डेक्कन सुल्तान ने उनके साथ ये एग्रीमेंट किया गिलानी भाइयों के साथ कि देखो विजयनगर फौज के, विजयनगर फौज के सामने जब हम सामने होंगे और विजयनगर फौज हम पे भारी हो रही होगी, हम हारने लगेंगे, तब तुमको हम इशारा करेंगे, तुम हमारी उनकी तरफ से लड़ रहे होगे, बस तुमको अपना रुख बदल देना है और अपने राजा से जाकर के युद्ध करना है और उन्हें हमारा साथ देना है। तो गिलानी भाई इस लालच में आए और वो देखो मुस्लिम मुस्लिम में जो यूनिटी था ना वो एक हो गए। आज की बात नहीं कर रहे हैं, सोचो 1565 की बात है, सोचो कितने साल पहले, 500 साल पहले की बात है, ठीक है। तो उस समय वो मुस्लिम मुस्लिम एक हो गए और एक होकर के क्या करने लगे, लड़ने लगे और लड़ते लड़ते मैदान में आमने सामने आए। तो फिर बात है 23 जनवरी नाइनटीन हंड्रेड, 1565 की। उस समय दोनों फौज आमने सामने हुई। vijaynagarempire रौंदना शुरू किया, चढ़ना शुरू किया डेक्कन सुल्तान पे, और deccansultanate की फौज जो है सो हारने लगी। तब डेक्कन सुल्तान ने इशारा किया गिलानी भाइयों को, और गिलानी भाई बस अपना रुख मोड़ते हुए वो अपने ही राजा sadashivraya औलिया ramaraya से लड़ने लगे। अच्छा, डेक्कन सुल्तान के पास ना वीपन्स बहुत कमाल के थे, ये नॉर्थ से सीखते थे और सीख करके बनाते थे अपने यहाँ, और अपना इन्होंने आर्टिलरीज तैयार किया था, अपना इन्होंने तोप तैयार किए थे, तो उनकी वजह से ये तोप दागते थे। अब हाथी डिस्टर्ब हो जाते थे तोप से, जिसकी वजह से इनको और बेनिफिट और फायदा मिलता। तो इस वजह से क्या हुआ कि विजयनगर साम्राज्य को हार का सामना करना पड़ा। औलिया ramaraya को वहीं मार दिया गया।
और ये जो sadashivraya राजा थे, पोपट राजा थे, सिर्फ नाम के राजा थे, इनके सर को काटा गया और सर को भाले पे लगा करके पूरी फौज के सामने डेक्कन सुल्तानों ने इनके दिखाया, देखो इस हिंदू राजा जो था, ये जो काफिर राजा था, इसका हमने कत्ल किया, इस पे हमने विजय पाई और पूरे विजयनगर साम्राज्य को हम जीत गए। दोस्तों विध्वंस यहाँ पे खत्म नहीं होता है, ये जंग बस यहीं पे खत्म नहीं हो गया कि ये बस जंग जीत गए, असल तो शुरू होता है इस जंग के बाद। ये क्या करते हैं, अभी देखिए जंग में जब हार जाता है ना कोई दूसरा अपोनेंट, तो उस समय करना क्या चाहिए कि उसकी जो फौज बच गई है उसको हम दो ऑप्शन दें, या तो तुम मर जाओ, ठीक है, या तो तुम हमारी टीम में शामिल हो जाओ, हमारी तरफ से हो जाओ, या तो तुम छोड़ दो जाओ, भाग जाओ यहाँ से, कहीं मत रहो तुम, ना हमारे पास रहो ना उसके पास रहो, भागो यहाँ से, मैदान छोड़ करके भागो। लेकिन नहीं, वो जो मुस्लिम शासक है ना, उनके नज़र में सारे के सारे क्या थे, काफिर थे। और खास करके जो हिंदू राजा और हिंदू लोग होते हैं ना, ये मुसलमानों के नज़र में काफिर कहलाते हैं ज़्यादातर आम तौर पर। तो ये एक लाख हिंदू सेना को ये डेक्कन सुल्तान ने या उनकी फौज ने वहीं मैदान जंग में ही वहीं पे भाले से या सर को धड़ से अलग कर दिया। एक लाख बहुत बड़ा नंबर होता है, बहुत बड़ा नंबर होता है एक लाख। ऊंचने आज नहीं, पाँच छः सौ साल पहले एक लाख की फौज को वहीं पे सर कलम कर दिया, वहीं पे जान से मार दिया। इतने नहीं, अब जो डेक्कन सुल्तान के जनरल थे ना, वो जो है सो शहर की ओर बढ़े, ठीक है, राजधानी की ओर बढ़े, हम्पी की ओर। तो वो शहर के बाहर लगभग तीन दिन तक अपनी फौज को ठहराए रखे। अच्छा, विजयनगर के लोगों को ये यकीन नहीं हो रहा था कि हम जो है सो जंग को हार गए हैं। उनको विश्वास हो नहीं रहा था कि हम जंग को हार गए, अब हम जीतने से रहे, हमसे नहीं जीत हो पाएगी, अब हम हार गए। चूंकि क्या है ना कि 200 सालों तक जब आप किसी भी जंग को जीतते रहते हैं, आप कभी हारते नहीं, तो आपकी 3-4 पीढ़ियों में ये विश्वास बना होता है कि हम कभी हार नहीं सकते। फिर 3 दिन के बाद जो डेक्कन सुल्तान के जनरल थे या डेक्कन सुल्तान की जो फौज थी, ये फौज हम्पी शहर और ऐसे ऐसे बड़े शहरों में घुसती है। अच्छा, मासूम लोगों का क्या दोष था जंग में, जो कि बहुत चैन से, अमन से, शांति से जी खा रहे थे, उनका तो कोई गलती था नहीं, उनका बस इतना गलती था कि वो हिंदू हुआ करते थे। तो क्या हुआ कि ये जो मुस्लिम जनरल थे वो घुसे और उसके बाद इन्होंने हम तोप भी लेकर के गए थे शहर के अंदर में। ये हम्पी शहर में उन्होंने तोप लगाया और तोप लगा करके इन्होंने उड़ाना शुरू किया और सारा तबाह कर दिया इन्होंने पूरा शहर को। जो देखता ना, आग की लपटें इतनी बड़ी बड़ी और इतने दिनों तक जल रहा था हम्पी शहर, जिसके बारे में कहना या फिर शब्दों में बयां करना, वीडियो में बता पाना एकदम असंभव है, इसको महसूस भी नहीं किया जा सकता, ठीक है। और इसके साथ ही पूरा का पूरा हिंदुत्व का जो सिस्टम था या फिर हिंदुत्व को जो बचाया जा रहा था, कई सारे मंदिर तोड़ दिए गए।
जितना अच्छा जितने पुराने मंदिर थे krishnadevaraya और बाकी राजाओं ने उनको सजाया, सवारा, मेंटेन करके रखा, ये सारे के सारे मंदिरों को उन्होंने लूटा, तोड़ा, गहने, कपड़े, औरतें, बच्चे, बूढ़े, क्या किसी को कोई, सबको नजरअंदाज करते हुए सबको मारा, कत्ल किया और पूरे शहर में आग लगा करके तबाह कर दिया और विजयनगर साम्राज्य का एक दुखद अंत हुआ। तो अगर युद्ध के हारने के का, का जो कारण था इसके बारे में बात की जाए तो पहला कारण था वही गिलानी भाइयों का दग, दगाबाजी, यही सबसे मेन था। बाकी सब हथियार वगैरह क्या है ना कि ये सब मैनेज हो जाते, ठीक है, लेकिन ये जो धोखा मिला ना अपनों से, ठीक है, तो ट्रस्टवर्दी थे नहीं वो मुसलमान उस समय, मुसलमान वो भरोसा करने के लायक थे नहीं, उन पे राजाओं को, औलिया ramaraya को भरोसा नहीं करना चाहिए था, ठीक है, वो लालच में आ गए और उन्होंने अपने राजा से विद्रोह कर दिया। फिर उसके बाद पूरे शहर पे, पूरे विजयनगर साम्राज्य पे deccansultanate का कब्जा हो जाता है। लेकिन फिर कुछ दिनों के बाद जो है सो मुगल साम्राज्य आती है और इनको भी झाड़ू मार करके बहा देती है। कैसे, ये हम जानेंगे आगे के वीडियोस में, आगे के किस्से में जानेंगे, आगे के battle के वीडियोस में जानेंगे। तो बस इस वीडियो में इतना ही। वीडियो कैसा लगा, क्या-क्या इंपॉर्टेंट चीज़ अगर आप जानते हैं इस battle से जुड़ा हुआ, कोई आपके पास और डिटेल है तो हमें बताइए, आप जानकारी लोगों तक पहुंचाइए, ठीक है, शेयर कीजिए वीडियो को, सब्सक्राइब कीजिए channel को। मिलते हैं बहुत जल्द अगली वीडियो में, तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। बहुत बहुत धन्यवाद।